प्रच्वना देवी दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है आपका जी नमस्कार जी जी अदाब जी ड़क्तर साथ मैं आपकी दवाई को साथ खा रही हूँ अच्छा कौन सी? एक तो अलर्जी की खा रही हूँ जो जो खाम और ठीक है अस्तमा आरके अर्माजून? नहीं वो जो देशी दवाई बताई थी न उनाब बगेरा अच्छा बनाईए आपने? अहां वो खारूंगी मैं अच्छा उससे अराम है वैसा मेरे को जी जी जरूर आराम होगा मैं जो भी नस्का बताता हूँ उससे जरूर आराम होता है अगर आपको विश्वास होतो और एक मैं वो जे शरीर में जो दर्द कमर में दर्द बहुत होता था ना बहुत ज़्यादा तो उसकी भी आपने दवाई दी थी वो सिया गॉंद वगर बताई थी वो भी ले रही हूँ तो लेकिन वो दर्द ना कम नहीं हो रहा है मैं फिर दुबाला गिर गई तो और ज़्यादा होने लग गया चाँ देखिए गिरने का बिल्कुल तह नहीं था और और ज़्यादा हो गया आप बहुत एतियाद करें और उसे जारी रखें ये जो 100-200 ग्राम आप गॉंद सिया खरीद लेतें गॉंद सिया यानि काला गॉंद ये खतम होने से पहले आपका ठीक होना मुम्किन है जैसे नाब वाला नस्खा मैंने आपको बताया आपको फायदा होने लगा इससे भी फायदा होगा उमर ज़रा जादा हो तो थोड़ा कम फायदा होता है अदमी यंग हो तो ज़रा तीज से फायदा होता है आप विश्वास रखें उपर वाले पर और मुझ पर भी भरोसा बिल्कूल ने करें लेकि मेरे जो तज़र्बे हैं आप से शेयर करता हूँ जिसको फायदा हो वो मेरे लिए दुआ भी कर सकता है इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर है नीलम जोदपूर से हमारे साथ स्वागत है नीलम आपका नमस्कार रखें साथ जी आदाब नीलम जी सार मेरे पती के बारे में पूछना है उनको पार्किंसन है दो अजार टार से अच्छा और अभी यह सती है कि टैबलेटर से सब तक की करता है नहीं तो बिल्कुल कुछ भी नहीं हो सब पूछ अब एज कितनी है इस वक्त उनकी अभी पचास है अच्छा पार्किंसन कभी पूरी बाड़ी में होता कभी हाथ में होता कभी गर्दन में कमकवाद बिल्कुल नहीं होता है पूरी बाड़ी में जक्रण रहती ठीक है ठीक है अच्छा देखिए एक तो उनको मूँ की दाल की बडीवी सबजी और यह सब किलाया करिये मूँ की दाल का हलवा मूँ की दाल की खिचडि मूँ की दाल की सबजी ऐसे मूँ की दाल का Unterstützung खुब अच्छे से इस्तिमाल कराई है उन्हें और एक नस्खा आप बना लें खुदी देखिए एक आता है गौन जिसे कहते हैं गौन मौरिंगा गौन मौरिंगा आप 100-200 ग्राम खरीद लें और उसको 1.5 ग्राम सुबा बदा ग्राम शाम पानी में मिलाकर या दूद में मिलाकर दूद हो तो चर्बी वाला ना हो जो बगहर चर्बी का दूद मिलता उसमें आप उन्हें दिया करें और कोशिश करें कि एक घंटा वो पैदल चल सके रोजाना तो उनको बहुत फाइदा मुम्किन है नेक्स्ट कॉल्ड है रंजीत हमारे साथ स्वागत है रंजीत आपका जी नमस्कार जी नमस्कार जी अधा अच्छा मुझे परसानी है तकर्वें 5-6 साल हो गया 5-6 साल पहले मुझे बाएं पैर में दर्दिवा और सुजन जैसे हुआ था उसके बाद से क्या हुआ कि बाएं पैर में जब भी बैठ रहा उट रहा था तो करकड की आवाज हो रही है उसके बाद ये दोनों पैर के भुटने में हो गया और फिर ये बाएं बाएं हाथ के केमनी में भी हो गया और अभी कंदे का दुनों जवेंट में भी आवाज होती है करकड की जैसे लग रहा किसका लिक्विड सुब गया क्या हुआ पता नहीं और दूनों ज्वेंट में हलका डर्द भी होता है बाजूगा यह है हमारी प्रॉलम भाई आपकी उम्र कितनी है? सर मेरी उम्र है 52 साथ है तिक्टी टू येर्स ठीक है चाह देखिए हर शख्स को जीवट के 45 साल के बाद या पहले भी अब तो होने लगा है ऐसे दर्द होते है अगर आप कोई मेहनत्ता काम करते हैं तो उसे कम कर दें वजन उठाने जैसा काम घर में वेस्टन टूइलेट नहीं हो तो कुर्सी वाला तो वो लगवा लीजे बहुत जरूरी है और धनिया सौफ धनिया सौफ मेथी यह सब साबुत लीजे सौसो गराम धनिया, सौफ, मेथी और गौन्सिया काला गौन इसे कहते है गौन्सिया हम लोग कहते है आम लोग इसे काले गौन के नाम से जानते हैं यह गम है काले किसम का बूरे रंका जिसे brown होता है और इंतहाई कड़वा है तो इन सब को आप powder बनाएं और एक गिराम सुबा एक गिराम शाम लगातार खाएं यह material खतम होने से पहले आपका ठीक होना मुम्किन है तो चलिए आपका ठीक होना मुम्किन है लेकिन आपको ये उपचार अपनाने होंगे जो अभी हकीम सहाब ने आपको बताए है दर्शकोगर हम बात करें अतिया हर्प्स की तो अतिया हर्प्स एक ब्रांडिट कमपनी है जिसकी 500 से भी जादा हिंदुस्तान में फ्रिंचाइजी है और अगर हम बात करें हकीम सहाब की तो अतिया हर्प्स के प्रमोटर, फाउंडर, रिसर्चर है हकीम सुलिमान खान सहाब जो अपना कीमती समय निकाल के आप सभी के सामने यहां पे आए हैं क्योंकि हम ये चाहते हैं, हकीम सहाब ये चाहते हैं कि आप लोग देशी नुस्के अपनाए, आप यूनानी पदिती से जुड़े, आप समझे अपने आपको अपने जीवन को और अपने स्वास्ते को बहतर जा रही हैं चलिए नेक्स कॉलर से बात कर लेते हैं जी नमस्कार स्वागत है आपका हलो हलो मेरा नाम राधा बस्ती है जी राधा सवाल कीजिए मेरी एस 18 प्रेम मुझे हेर फॉल का बहुत जाब लेंगे प्लीज मुझे इसका सेलिविशन बताएं मेरे हैर कैसे ठीक हो सकते हैं ठीक है आपकी अमर की बच्चियां अक्सर यही शिकायत करती हैं कि उनका हैर फॉल हो रहा है और या उनके पिंपल्स निकर रहे हैं तो एक अच्छा इलाज है और वो काफी काम्याब है लेगिए एक नारीयल पानी आप रोजा न पी सकते हैं तो रोजा न पिया करिए एक नारीयल पानी इससे आपके बाल बहुत ग्रोध करेंगे शेहत भी आपकी अच्छी रहेगी और अगर उससे भी वैसे इससे रूख है और खुब ग्रोध भी होती है उससे भी नहीं रुके तो एक नारियल पानी में आदा गिराम गौन मौरिंगा मिलाकर पिया करें ये बहतरी नस्खा है घरेलू आप इसे इस्तमाल कर सकते है तो चलिए जो बालों की समस्या आपके साथ चल रही है वो खत्न जरूर हो लेकिन ये उपचार आप अपना लीजेगा हकीम सहाब हमारे साथ बहुत सारे कॉलर्स ऐसे भी जुड़े थे कारेक्रम के बाद जो ये जानना चाहते थे कारेक्रम में आप दर्शकों को ये जरूर बताएं कि जैसके एक संक्रमण एक महामारी पूरे दुनिया भर में फैल करने के बाद उन्हें क्या क्या एहतियात बरतनी चाहिए ये जानना चाहूंगे आपने अच्छा किया इस हवाल किया क्योंकि ये उसी का मौसम चलना है और मैं भी चाहता हूं कि लोगों को सचेत करो अच्छा देखिए सैनिटाइजर हम कर रहे हर आफिस में आपके आफिस पूरे दिन और 24 घंटे सैनिटाइज ही रहे और देखिए वह ये तरीका है कि तामे के रिंग आते हैं तामे के रिंग आप सब समझते ही होंगे तामा एक धातुव जो जिसके बरतन भी बनते हैं तारे बनती है तामे के रिंग अपनी उंगलियों में पैने एक इस में एक एंटिसेप्टिक और एंटिवाइटिक मैटेरियल है जो मैटल है इस से आप ये करें कि जब भी हाथ धोएं अपने साबुन से या बगार साबुन के तो पोचे नहीं उनको ऐसी जटक दे और ये ताबे से जो निकलता है जो कुछ एक तेजाब टाइप की आपने देखा वो जो तामे के रिंग पहनते हैं उनकी वो अंगुली थोड़ी सी नीली सी रहने लगती है ये बहुत अच्छी है इस रोक के लिए जो इस वक्त महा मारी चल लिए उसके कीटानों को फॉरन मार देता है तो हर वक्त कमसकम दो रिंग तामे की पहने है और इससे आप पूरे दिन 24 घंटे सोते जाकते सेनिटाइज रहेंगे आपका हाथ यहां लगेगा तब यहां के जरासीम भी मर जाएंगे कोई और जरासीम होंगे वो भी मर जाएंगे एक ये दूसरा घर पहुंचते या आप सीधे बातरूम में जाके नहाएं और अपने कपड़े वाशिंग मे डाल दें और तूसरे कपड़े पहलें एक ये तरीका फासला जो मेरा और आपका है इतना फासला जरूरी है बिलकुर पहले हम लोग करीब बैठते थे अब थोड़ा फासला हमने भी बढ़ा दिया ताके लोगों को सबक मिले जो दिखे पहले लोग अपने गरम मसाले तेज कर देते हैं खाने में आप भी जो गरम मसाले हैं ना उनकी जराश तादाद वढ़ा दीजे सबसालन में ये भी इम्यूनिटी के लिए है बहुत अच्छी है लैसन अदरक जीरा दारचीनी ये सब बढ़ा दीजे जितना डालते हैं उससे दुगना तिगना डालने लगी है और पहले लोग जो पहले सो साल पहले हमेशा आती है सो सो साल में ये बीमारी पहले लोग कलॉंजी का नमक कलॉंजी कहते हैं इसे ये एस्टेक होता है कलॉंजी नाम की जड़ी ब्यूटी का एस्टेक होता है इसे आसान जबान में नमक कलॉंजी कहते हैं घर से निकले एक दो चुटकी पानियों मिला के पी कर निकले घर में आये तो एक या दो चुटकी हर आद भी पिये तो यह अंदर से सैनिटाइज करता है यह इम्मुनिटी को फॉरण वुस्टप करके आपको 24 घंटे की एनर्जी कामियाबी से देता है ठीक है इसी के साथ और कॉलर जुड़ है हकीम साहाँ बात कर लेते हैं उमा शंकर है यूपी से हमारे साथ स्वागत है उमा शंकर आपका जी नमस्कार है कि आपको चोट लग गई थी आपका अपरेशन भी हुआ था आपको फ्रेक्चर भी हुआ था आपके एहसास है टांगों में आपकी रीद की हड़ी में चोट लगी थी जी तर फित्र हो गई गुजा चार्थि यह थित्र हो गई तर आपको लेंट्रीन बात्रूम का एहसास होता है जी जी इसा रखता अलका हो गया इसको आप कोई बैट सोर तो नहीं हुआ कोई जखम तो नहीं हुआ अभी कोई जखम तो नहीं है जखम तर रुगता है तो पता चलता है नोचा जाए सर एक पैर में चल्काल कोगा लगता हो अचार टांग चला लेते हैं आप ऐसे हिला के जी का नहीं चलती है तो इस फोरत कर लें हमारे पास से डाक्टर को फोन करेंगे और पूरी रिपोर्ट शेयर कर लें हो सकता है हम आपकी कुछ मदद कर सकें आपका सब कुछ कर हो चुका है, अपरेशन भी हो चुका है, मायूस मत हो ना, जो लोग आस रखते हैं, वो ठीक हो जाते हैं, जो मायूस होते हैं, वो ठीक नहीं होते हैं, और कोशिश किया करिए फीजियो थेरेपी, अपने पैर आपके चले, नहीं चले तो अपने हाथ से चलाई, कोई और चला है, थोड़ा-थोड़ा movement ज़रूर हो, उससे बहुत फायदा मुमकिन है। किड्नी में क्या हुआ है, किड्नी में क्या बताए डॉक्टर ने? मैं तसबारा साल वालिया जी, किड्नी में प्रोब्लम था जी, घदूद की सिकायद जी अच्छा, एच कितनी है बताएए पिशाब में तकलीफ है क्या? पिछाव की रुक पिछाव की रुक बोलिए पिछाव किसी काय तरह जे रुक जाएजे अच्छा देखिए ज्यादा अम्र में जाकर कुछी को कुछ कमूर में भी गदूद बढ़ जाते और पिशाब में तकलीफ होती है, मुश्किल से आता है, या रुख जाता है, या आता ही रहता है, इन्फेक्शन हो जाता है तो एक सिर्का आता है, अलोविरा तो आप जानती हैं, अलोविरा का सिर्का भी आता है अलव विराका सिर्का ले लिजे और दिन में एक दो बार दो दो चमच खाने के बाद पानी में मिलाके लिया करें मुझे अमीद है कि आपका ये रोक ठीक होना मुम्किन है